अपनी ज़रूरतों और लिमिटेशन को समझना ज़रूरी है। कुछ चीज़ों की हमें सच में नीड होती है और कुछ चीज़ें बस हम अट्रैक्ट होकर के ही ले लेते हैं। पहले के लोग बहुत कम खर्च करते थे लेकिन खुश ज़्यादा रहते थे। अब के लोग ज़्यादा खर्च करते हैं लेकिन खुश नहीं रह पाते हैं। वो चीज़ों से अपने आप को खुशी देने के बारे में सोचते हैं। वो चीज़ें ख़रीदते हैं और थोड़े टाइम के लिए वो खुश होते हैं और कुछ टाइम बाद ही उनकी खुशी जो है वो गायब हो जाती है। फिर वो कुछ नया कुछ ख़रीदने के बारे में सोचने लगते हैं। कैसे हम कम पैसे खर्च करके अपनी लिमिटेशन को, अपनी ज़रूरतों को समझ करके अपनी लाइफ में खुश रह सकते हैं। हमारे बड़े बुज़ुर्गों का हमेशा से ये कहना है कि पैसों को हमेशा ही बचा कर खर्च करें, जहाँ जितने की ज़रूरत हो उतना ही पैसा खर्च करें। पैसे को बचाना सीखें, क्योंकि कब हमें कहाँ कैसी ज़रूरत पड़ जाए ये नहीं पता होता है और हमारा कोई भी काम बिना पैसों के पूरा नहीं होता है। जब कोविड आया था तब हमने ये जाना कि कम पैसों में भी घर जो है चलाया जा सकता है। बिना बाहर गए, बिना रेस्टोरेंट में खाना खाए, बिना बाहर घूमे फिरे, फैमिली के साथ घर पर रह कर के लाइफ जी जा सकती है। इंटरटेनमेंट के लिए या फिर चेंज के लिए हम घर पर रह कर के ही कुछ ना कुछ ऑप्शन तलाशते थे। हम फैमिली के साथ ही टाइम स्पेंड करते थे और काफ़ी कुछ हमें सीखने को भी मिलता था। हमारे बहुत से पैसे भी बच जाते थे क्योंकि बाहर घूमना फिरना, खाना पीना और मूवीज़ देखना, ये सारी चीज़ें बंद थी। अब आप ये कहेंगे कि लाइफ को एंजॉय करना भी ज़रूरी है, अपने शौक़ को ना पूरा करें तो ऐसे पैसे कमाने का, ऐसे पैसों का क्या फ़ायदा। आपकी बातें बिल्कुल सही हैं, लेकिन किसी भी चीज़ को एक लिमिट में करना ही ठीक है। अगर हम लिमिट से ज़्यादा किसी भी चीज़ को करते हैं तो फिर वो बुरा होता है। अगर हम अपनी इच्छाओं को मारकर अपने कोई भी शौक़ ना पूरा करें और अपनी ज़रूरत की चीज़ें भी ना लें और सिर्फ पैसों को सेव करें तो वो भी बुरा है। बट अगर हम सिर्फ इस चीज़ के लिए कि हम अपने लिए ही कमा रहे हैं सोचकर हम बस फालतू की चीज़ें ख़रीदते जाएं तो इससे फिर हमारी सेविंग भी कभी नहीं हो पाएगी। लाइफ में कब हमें पैसों की आगे ज़रूरत पड़ेगी कुछ भी पता नहीं होता है और हमारा कोई भी काम बिना पैसों के होता नहीं है। फ्यूचर में कभी भी हमें ऐसी किसी भी सिचुएशन का सामना ना करना पड़े, इसके लिए हमें पैसों की सेविंग भी ज़रूरी है। अगर आप अपनी ज़रूरतों का या अपने इंटरटेनमेंट का ध्यान नहीं रखते हैं तो इससे फिर आपकी लाइफ आपको बोर लगती है।
लेकिन अगर आप दूसरों का देख कर के अंधाधुंध पैसों को खर्च करने में लग जाते हैं, दूसरों को देख कर के आप चीज़ें खरीदना स्टार्ट करते हैं, तो इससे पक्का है कि आप अपनी लाइफ में आगे फ्यूचर में कोई ना कोई प्रॉब्लम को ज़रूर ही फेस करेंगे। दूसरों का देखकर हम कितनी भी अच्छी सी अच्छी चीज़ें क्यों ना ले लें, बट लेने के बाद उसकी वैल्यू हमारी नज़रों में कम हो जाती है। जब तक वो हमारे पास नहीं रहती है उस चीज़ को पाने के लिए हम पागल रहते हैं, लेकिन एक बार जब वो चीज़ हमें मिल जाती है तो धीरे-धीरे करके उसकी वैल्यू कम होने लगती है। फिर कुछ नया आप लेने की सोचने लगते हैं। ये ह्यूमन टेंडेंसी है। जब कोई चीज़ हम शोरूम में देखते हैं तो हमें उसे लेने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है, बट जब हम उस चीज़ को ले लेते हैं तो उसकी वैल्यू थोड़ी सी कम हो जाती है। धीरे धीरे करके उसकी वैल्यू एकदम से ख़त्म हो जाती है, वो कहीं भी इधर उधर पड़ा रहता है। इसलिए हर चीज़ को लेने की चाहत पर कंट्रोल करें, हर चीज़ को ख़रीदने की कोशिश मत करिए। इच्छाएं ऐसी हैं कि जितना आप बढ़ाएंगे वो बढ़ती जाएगी, इसकी कोई भी लिमिट नहीं है, बट इसको कंट्रोल में करना हमारे हाथ में है, इसे हम लिमिटेड कर सकते हैं। खर्च करने की हैबिट आपके सारे पैसों को यूं ही उड़ा देती है और आपको पता भी नहीं चलता है। वहीं अगर आप थोड़ा सा संभल कर खर्च करते हैं तो आप अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ कर ले जाते हैं। एक और जगह है जहां हम अंधाधुंध पैसे खर्च करने में लग जाते हैं, किसी भी फंक्शन को ऑर्गेनाइज करने में या फिर शादियों में। सबका अपना बजट होता है। हम दूसरों के यहाँ के फंक्शन या शादियों को देख कर के वैसा ही कुछ करने का प्लान कर लेते हैं जिससे कि लोग हमारी तारीफ़ करें, और इसी चक्कर में काफ़ी कर्ज हमारे ऊपर आ जाता है, जिससे कि कई साल हमारे ऐसे ही स्ट्रेस में गुजर जाते हैं। कितने साल लग जाते हैं उस कर्ज को चुकाने में और कितने ज़रूरी काम सिर्फ आप उसी कर्ज के चक्कर में पूरा नहीं कर पाते हैं। ऐसे ही कुछ गलती जो है पेरेंट्स करते हैं अपने बच्चों को लेकर, जो उनकी एजुकेशन भी दूसरों की देख करके ही कराते हैं, उनका इंटरेस्ट या उनकी कैपेसिटी नहीं देखते हैं। क्यों हम इतने डेस्परेट रहते हैं दूसरों की तारीफ़ पाने के लिए? दूसरे लोग क्या सोचते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ता है? अपनी अच्छी इमेज, अपनी क्वालिटीज़ अपने अच्छे नेचर के दम पर बनाइए, चीज़ों के दम पर नहीं। फिर आपको जो खुशी मिलेगी वो हमेशा ही बरकरार रहेगी।